अगर इन बातों को आपने पलों में बांद दी ना इन बातों को सीरियसली आपने अगर जान लिया ना तो आप एक प्रोफेस्नल ब्यूटीशन बन जायेंगे और इस फिल्ड में आप बहुत ही ग्रोग करेंगे तो जो सच में ब्यूटीशन बनना चाते हैं उनके लिए तो आज की वीडियो बहुत ही यूसफुल है तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखें और जो हमारी चैनल पर न्यूँ है वो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें तो देखें अगर आप ब्यूटीशन बनना चाते हैं तो सबसे जरूरी तो रहता है कि आपका माइंड जो है वो क्रियेटिव होना चाहिए क्रियेटिव माइंड जिनका रहता है वो इस फिल्ड में बहुत ही ज्यादा ग्रोग कर सकते है हम अपने दिमाग से नए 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 तो आप इसमें ज्यादा ग्रोग कर सकेंगे ऐसा नहीं है कि हमने पालर में सिखा है इतना सिखा है इस तरह से ही करना है ठीक है तो आप इतना ग्रोग ने कर पाएंगे लेकिन आपको अपने माइंड से भी इसमें कुछ अलग करना है तो यह बहुत जरूरी है कि अगर आप का माइन क्रियेटिव है ना तो आप एक प्रोफेशनल ड्यूटिशन बन सकते हैं और दूसरी बात क्या है ना कि अगर आप कहीं भी ब्यूटी पालर का कोर्स सीख रहे हैं तो जो आपको सिखा रहा है ना वो आपको 100% कभी भी नहीं सिखा पाएगा जी हां ये बात खास दिम अगपर को से ने क्या सकते हैं तोम हमनों उसमें ज्यादा ग्रोफ कर सकते हैं और कोई वी चीज़ का कोई डूड नहीं होता है कि ऐसे ही मेकप करना आप अपने दिमाग से भी आप इसमें ग्रो कर सकते हैं यह बात आपको खास याद रखने और दूसरी बात क्या है कि अगर आप ब्यूटीशन बनना चाहते हैं तो आपको अपडेट रहना बहुत जरूरी है जी हाँ बिल्कुल इस फिल्ड में आपको बहुत ज्यादा अपडेट रहना पड़ता है क्योंकि हर दिन हर समय अलग अलग फेशन बदलती जाती अलग अलग मेकप भी बदलता जाता है तो उस तरह से आपको अपडेट रहना है जैसे कि मान लो अभी जो आप मेकप सीख रहे क्या 10 साल या 15 साल के बाद यहीं मेकप रहेगा यहीं सारी ट्रिक रहेगी नहीं इसमें कितना चेंजस आज आएगा वो आपको खुद सिखना पड़ेगा जैसे कि मैं अपनी बात बताओ मैंने 10 साल पहले जो ब्यूटी पालर का कोर्स दीखा था तो अब जो मेकप हम करते ह लेकिन तब मुझे वो मेकप बहुत ज्यादे पसंदाता था क्यूंकि तब उस टैप का मेकप चलता था जो हमें अच्छा लगता था लेकिन आज अगर 10 सार पहले वाले मेकप किसी को क्रियेट कर दे तो अच्छा लगेगा बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा तो उसके ल पहले भी सिखाए ना अगर उसी मेथर को लेके चलेंगे ना तो नहीं चलता है इसलिए इस फिल्ड में आपको अपडेट रेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है हर समय पे आपको अपडेट रेना पड़ेगा कि अभी कौन सी फिशन चल रही है कि सम मेकप चल रहा है क्या प्रेंडिंग में है ये बाते बहुती ध्यान रखनी होगी और दूसरी बात तो यह है कि हम किसी से भी अगर ब्यूटी पैलर का कोर्स सीख रहे है या तो मेकप का कोर्स सीख रहे है ना तो लाइफ में कभी भी उसे ट्रॉल ना करें क्योंकि हम जिससे अगर इतनी छोटी स जिसके भी बात सीकते हैं तो हम उसी गुरु मानते हैं वगर किसी से हमने कुछ थोड़ा सा भी अगर सीखा है ना तो उसका धन्यवाद आदा करना है उसे ट्रॉल जिनगी में कभी भी ना करें ऐसा नहीं है ऑनलाइन की बात ने हो रही अगर आप कहीं ऑफलाइन भी किसी से क प्रॉल करेंगे ना तो हम जिन्गी में कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते यह बात आप खास त्यान रख लो अगर जिन्गी में किसी से इतनी भी बात सिखिए ना तो उसको सुक्रिया जरू से बोले हर वक्त अपने माइन को क्रियेटिव रखे और हर वक्त अपडेट रहे उसकते हैं कि अपने साल पहले ग्यां कर एक कुर्स सीखि हमसे होगा ही नहीं तो सबस्ता आप दूसरे हासिर कर सकते हैं वो तो हम डेफिनेटली हासिर कर ही सकते हैं इसलिए अपने आपको कुछ समझिए और आपने जो ब्यूटी पादर का कोर्स सिखके रखा है ना उसमें थोड़ा सा अपडेट लाकर इस फिल्ड में ग्रो कीजिए ओर इसा नहीं है यह सिर्क भूटी पैलर की बात ओरी प्रोफेशनल मेकप की बात ओरी जो बी फिल्ड में अगर आप कुछ भी शिख रहे या तो आप कुछ भी सीख रहे यह तो आप फेशन डियाइनिंग सीख नए नए आइडियास सोचते रहे और हर समय अपडेट रहे अपने दिमाग से नेगेटिविटी को दूर करें अपने मन में कॉंफिडेंस लाएं कि हम भी कुछ कर सकते हैं इस तरह से हमें इस फिल्ड में आगे बढ़ना है नेगेटिव लोगों से दूर रहे नेगेटिव ख हैं तो आप हंड्रेट परसेंट उसमें आगे बढ़ सकते हैं यह मेरा दाव है तो फ्रेंड्स आई होप आपको यह सारी बाते समझ में आगे होगी अपना मैंड क्रियेटिव रखना है हर समय अपडेट रहना है नेगेटिव बातों से दूर रहना है फिर भी आपको कोई दिकत आ रही है इसमें ग्रोने कर पा रहे आ तो आपको कोई टिप्स की ज़रूर है या तो आप कुछ सीख नहीं पा रहे है कुछ प्रोब्लम आ रहे है न तो आप मेरा साथ शेयर करें ज़रूर से आपकी व ब्यूटी रिलेटिड प्रोब्लम को शोल करने की कोशिस होगी और एंड में इतना है कहना चाहूँगी हमारे साथ ब्यूटी पालार की कोर्स में प्रोफेशनल मेकप की कोर्स में ऐसे ही जुड़े रहे हैं आपको कुछ ना कुछ नया इसमें से सीखने को मिलेगा ही मिलेगा तो आई होप वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें जिसे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारी चैनल पे नए हैं तो उस चैनल को सब्सक्राइब कर दें नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाब बाई टेक केर